सो है गैस वेलकम टू जेके डिस इंफो यूटूब चैनल दोस्तो एक अलग वीडियो में फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है कि मेरा यह जो छोटा एंटेना वाला वीडियो था तो दोस्तो काफी सारे दोस्त करता है और जहां पर मैंने कुछ और चीजे बताई थी दोस्तो उसे इस्तमाल ना करते हुए हम एक बार फिर से किस तरह से दोस्तो इसे यूज करके सिगनल को रिसीव कर सकते है चलिए देखते है आज की इस वीडियो में तो गाइस वीडियो पसंद आए ते वीडियो को ल और पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था कि उसके लिए आपको एक सैटलाइट फाइंडर मीटर चाहिए होगा और MPG4 बोक्स चाहिए होगा तो ये दो चीजे यूज करके मैंने सिगनल दिखाया था बट आज की इस वीडियो में आपको ये दिखाऊंगा कि ये दोनों साइंस जो है वो इसकी पीछे काम करता है कोशिश करूंगा आप नहीं सबसे बताने की बाकी वैसे ज्यादा साइंटिस्ट हो नहीं तो ही बता पाऊंगा बट जो भी है तरीका जो है वह आपको बिल्कुल क्लियर कट दिखाऊंगा ताकि आप समझ भाए और अगर आप जो सिगनल है वह यह सेट फाइंडर मीतर और MPG 4 दोनों सेट्टर वॉक्स कनेक्शन के बात दोस्तों यहां पर से एक मेगनेटिक फिल्ल जनरेट होता है और उसके बात दोस्तों जो सिगनल है वह इसमें से होके यहां में या इस इंटेना में मिलते थे तो फिर दूस्तों आज की इस वीडियो में मैंने यहां पर से एक मैगनेट यूज करके और मैगनेटिक फिल्ड जनरेट करने के लिए मैंने आप देख सकते हैं यहां पर कोशिश किए हमने तो यहां पर दोस्तों भी सिगनल आपको अच्छी तरह से मिलेंगे पूरा मैंने इसके अंदर कोईल ल दिखा होंगा अब देख लिए आप तो यह दोस्तों बेजिक इसके पीछे का साइंस की यहां पर इस मैगनेटिक फिल्ड से दोस्तों अब इसे कर सकते हैं तो इसे जनरेट कैसे करें तो सबसे पहले दोस्तों हमारे जो डिस एंटेना का केबल है जो कि यहां पर मेरे पास यह मैं आपको दिखा रहा हूं तो यहां पर दोस्तों में करना आए पड़ेगा सबसे पहले मैं आपको इसे चेक करवा देता हूं फिर क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको बताता हूं ठीक है तब सबसे पहले यहां पर से में सिग्नल चेक करता हूं ना है वो डिदीफीडिस पर अपी फिलाल के लिए सेट है ठीक है वर्ट दोस्तों हमें यहां पर से दिखाना यह कि बीना वायर लगा है कि इस तरह से इसमें इतने ही सिगनल मिलेंगे ठीक है तो चलिए यहां पर से सबसे पहले तो आपने यहां पर देख लिया कि यह से बीना वायर यानि कि वायरलेस कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे ठीक है तो यह कैसे काम करता है चलिए अब बात करते हैं यहां पर से डीटेल में तो सबसे पहले दोस्तों हमारा जो एंटेना वाला जो केबल है जो की लनबी से होता हुआ यहां पर आया है उसको में द 3V या 18V जैसा व्रोंट यहां पर मिलते हैं तो आपके पास सारे कुछ फैसिलिटी पीने वगेर से आपके पास है तो आप लगा सकते अपने सबसे इस चुछ कर रहा हूं और कुछ केबल वायर का यहां पर से कनेक करके इसके अंदर बारा वोल्ट देने का जुगर कर लेता हूँ ठीक है तो ये मतलब आप गर पर ही इसा कुछ एक्स्परिमेंट करना चाहे तो कर सकते हैं इसलिए मैं ये जुगर से कर रहा हूँ ठीक है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो बीच वाला जो वायर है यानि कि ये दोस्तों प्लस वाला वायर हमें यहाँ पर इसके अंदर लगा देना है जो की मैगनेट के उपर जो भी हमने तार बांद रखिए उसके वाद शाथ एक और तार आपको जोड लेनी है वो तार को दोस्तों हमें यहां पर से देना है डीश एंटेना के वायर के अंदर तो यहां पर बीच में मैंने वायर लगा दिया है तो दोस्तों बीच वाला वायर जो है वो प्लस है और यह साइड वाला वायर है वो माइनस है यह से गर के हमें दोस्तों जो बारा वोल्ट है तो connection हमने LNB में दे दिया है अब दोस्तों यहां पर जो यह magnet है वो यहां पर से magnetic field generate करता है यानि कि दोस्तों यहां पर जो signal है वो यहां पर से बेजने का काम करता है यहां पर एक transparent की तरह और दोस्तों यहां पर से हमें एक receive करने के लिए सिगनल तो यह छोटा वाला एंटेना यहां पर से हम लगा कर अभी आप यहां पर देख सकते सिगनल नहीं है उसके बाद दोस्तों में यहां पर से इस एंटेना को लगा रहा हूं तो आप देखना यहां पर सिगनल कैसे हमें मिलते हैं ठीक है और कैसे सिगनल मिलते है तो आप यहां पर से अगर सायद देख पा रहे हैं तो सिगनल यहां पर इंक्रीश होना शुरू हो रहे हैं तो यहां पर दोस्तों आप देख लिए बिना यहां पर से कोई कनेक्शन यहां पर मुझे जो सिगनल है वो मिल रहे है इस वक्त यह देख लिए आप यहां पर 32-33% तक सिगनल मिल रहे हैं यहां पर जैसे हमें वह कैबल लगाने पर मिलते थे सेम दोस्तों इतने ही सिगनल मुझे यहां पर मिल रहे है ठीक है तो आप यहां पर बीच में आप देख लिए कोई भी कनेक्शन नहीं है नहीं यहां पर मैंने कोई वायर को लगाया है और ऐसे ही द दूस्टों आप यहांपर से देख सकते कोई Keleson नहीं है वायर नहीं लगाए है इस्ते सिग्नल जो है वह से मिल रहे मैगनेटीक सögल की टीक है तो दोस्ट्व इसके पेचे हैग छोटा सा साइंस कह सकते हैंसे कि यहांपर दूस्ट्व इस मैगनेटीक फिल्ड की वज़े से यहां पर से जो सिगनल है वो MPG 2 box से वो रिसीव कर लेता है आराम से जैसे कि आप यहां पर से देख सकते हैं इसी तरह कैसे दोस्तों आप यहां पर से चला पाएंगे और दोस्तों अगर आप ज्यादा रेंज चाहते हैं तो यहां पर दूसरी और भी ज कोशिस करेंगे बिल्कुल तो आपको बिल्कुल बताएंगे बाकि यहां पर एक छोटा सा एक्सप्रिमेट और यह मैं आपको दिखाना चाहता था और क्योंकि पिछले वीडियो में दोस्तों मैंने आपको बताया बोला कि आपके MPG 4 सेट्टो वोक्स और यह मीटर भी चाह है बाकि यहां पर सिग्नल आटोमेटिक यहां पर से कनेक्ट हो जाते है यह देख लिए चैनल चल रही है ठीक है तो इस तरह से मैंने दोस्तों MPG 4 बोक्स में कोशिश की बट यहां पर MPG 4 में ऐसे सिग्नल रिसीवर नहीं होते हैं बट MPG 2 सेट्टो बोक्स में दोस्तों का कि आम MPG 4 बोक्स में कर सकते हैं चैंटिक तो इसलिए मैं यह बता रहा हो लाष्ट में कि MPG 4 में दोस्तों यह वर्क नहीं किया है मेरे यहां पर ठीक है बाकी MPG 2 में अगर आप करना चाहे तो बिल्कुल आप आसान से दोस्तों कर सकते हैं क्योंकि यह दोस्तों फैक्ट है क और ये दोस्तों काम करता है magnetic field पर तो ये छोटा सा यार science है बट यार तो वैसे कुछ लोग haters है वो भी बोलते होंगे कि भाई ये फेक है गलत वीडियो है टाइम पास है बट ऐसा नहीं है जैसे कि आप जानते हैं कि यहाँ पर हमेसा में आपको जन्यून और सही वीडियो ही आप तक दिखाता हूँ तो ये भी दोस्तों एक छोटा सा science था और छोटा सा इसके पीछे logic था जो कि मैंने आज के इस वीडियो में बता दिया था जो कि पहले इस वीडियो में मैं आपको नहीं बताया था तो उम्मीद करता हो कि आपको ये पसंद आया होगा अब पसंद और नए मिमान है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ओन कर लेना ताकि दूस्तों आपको इस तरह के इंट्रस्टिंग वीडियो मिलते रहे तो चले दूस्तों मिलेंगे नए वीडियो में नए टोपिक के साथ नए आडियास के साथ तब तक के लिए जय ही इन बंदे मातरम